मेरे प्रिय विद्यार्थियों, आज हम शुरू करने जा रहे हैं 2022 में जो सेट आया था unsolved सॉल्व करवा रहा हूं, तो आप भी कंसल्टेशन बिल्कुल बना के रखिएगा और कुछ समय निकालिएगा, आप कुछ ही सेट हल करेंगे और आप अच्छे तरीक़ा से पेपर को सॉल्व कर सकते हैं। यह मतलब बहुत ज़्यादा आपको सपोर्ट करेंगे। तो चलिएगा हम देखते हैं सेक्शन ए। सेक्शन ए जो पंद्रह नंबर में आता है अनसीन पैसेज, तो इसको हम कैसे सॉल्व करें, तो देखिएगा, read the following passage carefully and answer the question that follow. ठीक है, तो अगर हम इसका हिंदी में अर्थ जान लेते हैं तो हमारे लिए प्लस पॉइंट हो जाएगा। देखिएगा, it is only under adverse circumstance, circumstance means होता है परिस्थितियाँ, तो यह केवल अंडर एडवर्स मीन्स होता है विषम परिस्थितियां ही होती हैं। दैट माने जब या जो, the real man is discovered, एक वास्तविक आदमी को खोजा जाता है। अ मैन ऑफ कैरेक्टर, चरित्र वाला आदमी, अ नोबल इंटेंशन यानी कि अच्छे इरादों वाला व्यक्ति, strong and strong the steady physique यानी कि सख्त शरीर, फिजिक्यू यानी कि शरीर, स्टडी यानी कि सख्त, स्ट्रॉन्ग यानी कि मजबूत, सख्त और मजबूत शरीर वाला और अच्छे विचारों वाला, and virtue of selfish service यानी कि वर्च्यू माने गुण और सेल्फिश सर्विस होता है निस्वार्थ सेवा, निस्वार्थ सेवा के गुण वाला, टू अदर यानी दूसरों की, तो दूसरों की निस्वार्थ सेवा के गुण वाला, अच्छे स्वस्थ शरीर वाला, अच्छे इरादों वाला और एक चरित्र, अच्छे चरित्र वाला व्यक्ति proves his worthy even in times of adversity. Adversity यानी मुसीबत के समय में, वर्थ इवन his proofs यानी कि सिद्ध कर देता है, तो अपनी योग्यता को मुसीबत के समय में सिद्ध कर देता है। He faces the adversity, sorry he faces the हाँ एडवर्सिटी, वह मुसीबतों का सामना करता है, फेस मीन सामना करना, विथ हिज स्ट्रांग विल, अपनी मजबूत विल यानी कि इच्छा, एंड डिटर्मिनेशन इरादों से, तो वह अपनी मजबूत इच्छा और इरादों से मुसीबतों का सामना करता है। If he has a will, यदि उसकी कोई इच्छा है, टू do a thing, कोई चीज़ करने की, तो यदि उसकी कोई चीज़ करने की इच्छा है, ठीक है, तो nothing can stand in his way, उसके मार्ग में कोई खड़ा नहीं हो सकता है।
He can conquer all obstacles to achieve his mission. He means वह, कैन कंक्योर जीत सकता है, ऑल ऑब्स्टिकल्स मतलब ऑब्स्टिकल माने होता है सभी वस्तुओं को, सभी चीज़ों को, टू अचीव हिज मिशन अपने मिशन को प्राप्त करने के लिए, अपने मिशन को प्राप्त करने के लिए वह हर चीज़ पर विजय प्राप्त कर लेगा। सिंस क्योंकि his objective is noble and worthy, क्योंकि उसके काम योग्य होते हैं। In the days of prosperity समृद्धि के दिनों में, एंड प्लेजर यानी आनंद के, आनंद और समृद्धि के दिनों में वी स्लीप हम सोते हैं, एंड एंजॉय और आनंद लेते हैं, and not know not what we are हम नहीं जानते कि हम क्या हैं। समृद्धि के दिनों में हम आनंद और आनंद और समृद्धि के दिनों में हम सोते हैं, आनंद लेते हैं और नहीं जानते हैं कि हम हैं क्या। बट इन एडवर्सिटी लेकिन मुसीबत के समय में, in the inner man wakes up अंदर का आदमी जाग जाता है, एंड we come to know और हमें पता चलता है, our real strength and weakness अपनी वास्तविक ताकत और कमजोरी का हमें पता चलता है। तो इसको मैंने पढ़ा, ठीक है ना। अब हम इसके जो क्वेश्चन आंसर इसमें दिए गए हैं इनको हमें सॉल्व करना है, ठीक है। तो दिया गया है कि when is the real man discovered, यानी कि रियल मैन वास्तविक आदमी को कब जाना जाता है। तो लिखा है it is only under adverse circumstance that the real man is discovered, ऐसा लिख दोगे तीन नंबर मिल जाएंगे, ठीक है। What kind of a man proves his worthy even in adversity, किस प्रकार का आदमी मुसीबत में अपनी योग्यता सिद्ध करता है, तो ये आप यहाँ लिख सकते हैं यहाँ से। A man of character, noble intention, of strong the steady physique and virtue of self service to other, prove his worth even in times of adversity, यहाँ तक लिख दो। तीन नंबर, छह number clear. Who can conquer his mission, अपने मिशन को कौन जीत सकता है, तो ये जीत सकता है मैन ऑफ कैरेक्टर, तो हु की जगह लिख दीजिएगा a man of character. Explain करना है अंडरलाइन को, बताऊंगा अभी, ठीक है, ठीक है। देखो जैसे यहाँ लिखा है, दिया गया है the real man is discovered, देखो यहाँ पर ये क्वेश्चन दिए गए हैं, ठीक है, तो इनको देखना है। तो तीन नंबर यहाँ पर देखो बिल्कुल मिल जाएंगे, the real man is discovered only under adverse circumstance. दूसरा था मैन ऑफ कैरेक्टर, तीन नंबर यहाँ हो जाएंगे अ मैन ऑफ कैरेक्टर। और डी नंबर में दिया गया था, डी नंबर में दिया था, क्या दिया था कि explain in your own word underline, इसको इनर मैन बैक्स अप, इसको अन, वो करना, तो डी नंबर में देखिएगा the inner man wakes up means होता है दैट की when we are in trouble, जब हम कठिनाई में होते हैं तो our real strength and weakness are find out, तो हमारी वास्तविक ताकत, हमारा डर बाहर आ जाता है, ठीक है, देखिएगा।
कट गया था थोड़ी। The real man wakes up mean that when we are in trouble our real strength and weakness are find out. ठीक है, तीन नंबर यहाँ मिल जाएंगे। अब इसमें दिया गया है कि द अपोजिट सेल्फिश, सेल्फिश का अपोजिट होता है सेल्फलेस। तीन नंबर आपका यहाँ क्लियर, मतलब एक नंबर का आएगा ये तो। माइजरी का मतलब होता है कष्ट, अ, मुसीबत, और एडवर्सिटी का मतलब होता है ऑब्स्टिकल का ऑब्जेक्टिव। तीन यानी पंद्रह नंबर आपका यहाँ पर क्लियर हो गया। ठीक है, अब unsolved में हम आगे देखेंगे सेक्शन बी। सेक्शन बी में दिया गया है write an article of any one of the following. ठीक है, तो कोई सी एक पर करना है, सौ से डेढ़ सौ शब्द में है, तो हम डॉबरी सिस्टम पर कर रहे हैं, बताएंगे समझाएंगे डॉबरी सिस्टम दहेज प्रथा। ठीक है, इसको हम थोड़ी अलग करते हैं ताकि मैं आपको समझा सकूं। डॉबरी सिस्टम को देखिएगा। ठीक है, देखें सेक्शन बी बीस नंबर का आता है, दस नंबर में निबंध, दस नंबर में एप्लीकेशन। तो पहले हम सेक्शन बी को राइटिंग देखें। डॉबरी सिस्टम देखिएगा, बड़ी सरल भाषा में शब्दों में लिखा है। इंट्रोडक्शन देखेंगे। Dowry system has become the worst problem in our country. Dowry system का मतलब होता है दहेज प्रथा। हैज बिकम यानी हो गई है, द रोस्ट मीन्स होता है सबसे बेकार, प्रॉब्लम मीन्स समस्या, इन अवर कंट्री हमारे देश में। तो दहेज प्रथा हमारे देश में सबसे गंभीर समस्या हो गई है। ठीक है, it has took the form of devil now. It यानी कि इसने, हैज टेकन, हैज टेकन यानी कि धारण कर लिया है, फॉर्म मीन्स का रूप, ऑफ डेविल माने होता है राक्षस का, दानव का। इसने अब दानव का रूप धारण कर लिया है। दहेज जो है अब दानव बन गया है। A girl has to face many difficulties. A girl यानी कि किसी भी लड़की हो, कोई भी लड़की हो, हैज टू फेस सामना करना पड़ता है, मैनी डिफिकल्टीज कई कठिनाइयों का। किसी भी लड़की को कई कठिनाइयों का सामना करना पड़ता है। बिकॉज क्योंकि, बिकॉज ऑफ दिस इसके, बिकॉज ऑफ डॉबरी सिस्टम दहेज प्रथा के कारण, बिकॉज ऑफ मीन्स होता है कारण, डॉबरी सिस्टम दहेज प्रथा, दहेज प्रथा के कारण लड़की को कई कठिनाइयों का सामना करना पड़ता है। बिकॉज ऑफ डॉबरी, डॉबरी के दहेज के कारण मैनी फादर्स कई पिता सुसाइड आत्महत्या कर लेते हैं।
बिकॉज़ क्योंकि they are not able to pay the dowry, क्योंकि दे यानी कि वे, आर मीन्स होते हैं, नॉट मीन्स नहीं, एबल मीन्स होते हैं सक्षम, टू पे यानी कि चुकाने के लिए, देने के लिए, द डॉवरी मीन्स दहेज, क्योंकि वे दहेज देने में सक्षम नहीं होते हैं। डॉवरी एज अ गिफ्ट, तो डॉवरी एक दहेज, अ, उपहार के रूप में, अ, अगली हेडिंग हम लिख सकते हैं। इन एंशियंट टाइम यानी कि प्राचीन समय में, जब प्राचीन समय होता था तो प्राचीन समय में डॉवरी वॉज गिवन, डॉवरी यानी कि दहेज वॉज गिवन दिया जाता था टू द ग्रूम साइडर, वर पक्ष वालों को, एज अ गिफ्ट उपहार के रूप में। तो दहेज उपहार के रूप में वर पक्ष वालों को दिया जाता था। पुराने समय में दहेज जो था गिफ्ट के रूप में, उपहार के रूप में वर पक्ष वालों को दिया जाता था। ब्राइड साइडर वधु पक्ष वाले, ब्राइड मीन्स वधु या दुल्हन भी कह सकते हैं। गेव टू ग्रूम, गेव यानी देते थे, ग्रूम साइडर यानी वर पक्ष वालों को, तो वधु पक्ष वाले वर पक्ष वालों को देते थे वॉट एवर जो कुछ भी दे हैव उनके पास होता था, जो कुछ। व्हाट लेकिन, नाउ द अब द सिचुएशन इज चेंज्ड, अब परिस्थिति बदल गई है, अब परिस्थिति बदल गई है। क्या? नाउ अब, a father has to give, अब एक पिता को हैज टू गिव देना पड़ता है डॉवरी यानी कि दहेज, लेकिन अब एक पिता को दहेज देना पड़ता है बिकॉज क्योंकि देयर इज नो मैरिज, विवाह नहीं होता है विथआउट डॉवरी, बिना दहेज के, क्योंकि बिना दहेज के विवाह नहीं होता है। ठीक है, अगली हेडिंग अगर हम लिखना चाहें तो लिख सकते हैं डॉवरी एज अ डेविल। ठीक है, तो दहेज एक दानव के रूप में, कैसा है दानव के रूप में, तो हम लिखेंगे dowry is like a devil, दहेज एक दानव के रूप में है, दानव की तरह होता है। नावाडेज आजकल ग्रूम्स आर बीइंग सोल्ड, दूल्हे बेचे जा रहे हैं, आजकल दूल्हे बेचे जा रहे हैं इन ओपन मार्केट, खुले बाजारों में, विथ हाई रेट्स, ऊंचे दामों पर। आजकल दूल्हे ऊंचे दामों पर खुले बाजारों में बेचे जा रहे हैं। बिकॉज ऑफ डॉवरी, दहेज के कारण, a meritful and beautiful girl, एक गुणवान और एक सुंदर लड़की हैज़ टू मैरी को विवाह करना पड़ता है a boy with ugly face, यानी कि गंदे चेहरे वाले और अवगुणी, अनमेरिटफुल, अवगुणी लड़के से विवाह करना पड़ता है। कहने का मतलब दहेज के कारण एक गुणवान और सुंदर लड़की को एक बुरे चेहरे वाले और अवगुणी लड़के के साथ विवाह करना पड़ता है। ये है दहेज का मेन कारण। और आप अगर चाहें तो उपसंहार में लिख सकते हैं, क्या कॉन्क्लूजन लिखें, इंडीड वास्तव में dowry system should be stopped, दहेज प्रथा को शुड बी स्टॉप्ड रोक देना चाहिए, वास्तव में दहेज प्रथा को रोक देना चाहिए। वी ऑफन सी, हम अक्सर देखते हैं, इन द न्यूज़पेपर यानी कि अखबारों में, हम अक-, अक्सर अखबारों में देखते हैं दैट की अ न्यूली ब्राइड, नई नवेली दुल्हन, हंग्ड फांसी पर झूल गई, एंड और a father sold his kidney for dowry, एक पिता ने सोल्ड यानी कि बेच दी हिज किडनी, अपनी किडनी फॉर डॉवरी यानी दहेज के लिए, और एक पिता ने दहेज के लिए अपनी किडनी बेच दी। सच एक्सीडेंट, ऐसी घटनाएँ made our culture feel guilty, made our culture हमारे कल्चर को बना देती हैं, संस्कृति को बना देती हैं, यानी कि दोषयुक्त। ऐसी घटनाएँ हमारे कल्चर को दोषयुक्त बना देती हैं। बट लेकिन ट्रूली स्पीकिंग, लेकिन सच्चाई की बात तो यह है दैट की ब्राइड इज डॉवरी, दुल्हन ही दहेज है। अगर आप ऐसे तरीका से लिखेंगे, ऐसे शब्दों से लिखेंगे, बहुत ही मार्मिक शब्द लिखे हुए हैं, तो 10 नंबर आपका बिल्कुल क्लियर हो जाएगा, बिल्कुल क्लियर आपका 10 नंबर हो जाएगा। चलिएगा हम आगे देख रहे हैं। अब दिया गया है write a letter to the editor of a national daily showing your concern over high rise in water tax, यानी कि जो वाटर टैक्स पर, वाटर टैक्स जो भयंकर तरीका से हाई राइज हो गया है, बहुत ज़्यादा हो गया है, इस पर आपको एक लेटर लिखना है, एडिटर ऑफ नेशनल डेली के अखबार वाले को लिखना है। अगर ये ना बने तो आप लिख सकते हैं write a letter to the principal of your college for a free studentship to enable you to study further, यानी कि हमें जो फ्री स्टूडेंटशिप मिलती है उसके लिए, ठीक है ना। तो दोनों ही सिंपल हैं। तो चलिएगा मैं पहला ही आपको बता रहा हूँ, 10 नंबर में है ये भी, तो 10 नंबर का है, थोड़ा आपको हिसाब से लिखना है, ठीक है, ताकि 10 नंबर आपके क्लियर हो जाए। तो कैसे लिखेंगे देखिए।
आपको सबसे पहले लिखना है टू, फिर लिखना है the editor of national daily, या कोई अखबार है तो उसका नाम लिख सकते हैं। इसका जहाँ सेंटर हो तो वहाँ लिख सकते हैं महोबा यूपी। सब्जेक्ट अगर चाहें तो लिख दें, वरना कोई ऐसे ज़रूरी बात नहीं होती है। फिर लिखें आप सर, ठीक है, आप लिखिएगा respectfully I beg to say that, ठीक है, यहाँ तक तो जहाँ तक हर बच्चे को आता है, ठीक है, बिल्कुल यहाँ तक आता है। अब इसके बाद आप क्या करेंगे, आपको लिखना है I live in Belatal, कि मैं बेलाताल, जैसे आप जहाँ पे हो तो वहाँ पर मैं रहता हूँ। It is a very big town, बिल्कुल सरल भाषा में दिया गया है कि यह एक बहुत ही बड़ा कस्बा है। There are many problem in Belatal, there are many problem मतलब कई समस्याएँ हैं, इन बेलाताल यानी बेलाताल में, बेलाताल में कई समस्याएँ हैं। And one of worst problem यानी कि जो गंभीर खराब समस्याएँ हैं उनमें से एक क्या है, इज वाटर टैक्स, तो एक है वाटर टैक्स। तो आप लिख सकते हैं कि respectfully I beg to say that I live in Belatal, it is a very big town, there are many problem in Belatal and one of worst problem is water tax, ठीक है। इसके बाद अगर आप चाहें तो पैरा चेंज कर दें और लिखें क्या कि there is lack of water in my town. There is lack means होता है कमी, और वाटर यानी पानी की, पानी की कमी है इन माई टाउन यानी मेरे नगर में, मेरे कस्बे में, मेरे कस्बे में पानी की कमी है। Ponds, rivers and well are dried, pond यानी कि तालाब, रिवर यानी कि नदियाँ, एंड वेल्स यानी कुएँ, आर ड्राइड सूख गए हैं। तालाब, नदियाँ और कुएँ सूख गए हैं। Animals and birds are dying because of lack of water. Animals यानी जानवर, पशु, एंड बर्ड्स पक्षी, पशु पक्षी आर डाइंग मर रहे हैं because of lack of water पानी की कमी के कारण। दैट इज वाई इसीलिए there is high tax on water. यहाँ पर हम लिखेंगे फिर भी एट, फिर भी एट तब भी there is a high tax on a water, पानी पर बहुत ज़्यादा टैक्स लगा हुआ है। सो आई रिक्वेस्ट यू, मैं आपसे निवेदन करता हूँ, प्लीज, प्लीज और यहाँ पर ऐड कर देना, please publish this news on the front page of your newspaper. आप अपने न्यूज़पेपर के फ्रंट पेज यानी कि आगे वाले पेज पर ही इसे प्रकाशित करें, पब्लिश करें। I have not only hope, मुझे आशा ही नहीं, बट आल्सो बल्कि फुल फेथ पूर्ण विश्वास है, दैट की you will not disappoint me, आप मुझे निराश नहीं करेंगे। ठीक है, इसके बाद आप लिखिएगा फेथफुली, अगर नाम दिया गया तो नाम लिख दें, ना दिया गया तो एक्स वाई जेड कर दें। थैंक यू सर, यहाँ पर डेट डाल दें। अगर आप ऐसा लिखते हैं तो आपको नौ आठ नौ नंबर बिल्कुल यहाँ पर मिल जाएंगे। थोड़ी बहुत गलतियां भी हो जाती हैं जैसे, तो बिल्कुल हो जाएंगे, क्योंकि ये, ये भी कापी स्टूडेंट्स की ही है। ठीक है, तो आगे हम देखेंगे, आगे देखेंगे कैसे लिखेंगे। अगला क्वेश्चन क्या है, तो unsolved में दिया गया है सेक्शन सी, क्या दिया गया है, सेक्शन सी ग्रामर। तो ग्रामर जैसे choose the correct option to answer the following question. दिया गया है the country ruled by a king, ठीक है, वह राज्य जिस पर कोई राजा राज करता हो, तो उसको हम लिखेंगे मोनार्चरी। क्या लिखेंगे, मोनार्चरी। ठीक है, राजशाही। A the phrase at a stretch, इसका मतलब क्या होता है, इसका मतलब होता है धीरे धीरे, लगातार, कंटिन्यूअसली, बी उसका बी हो जाएगा। The synonym of laudable, laudable का मतलब होता है प्रशंसा योग्य, प्रेज वर्दी, इसका भी हो जाएगा। क्या हो जाएगा, प्रेज वर्दी। यहाँ दिया गया है तो दो दो नंबर आपके क्लियर हुआ, दो दो दो, यानी कि छह नंबर आपका क्लियर हो रहा है। आगे बढ़ेंगे दो नंबर के लिए, one should not abuse his father, which word in this sentence is an error, कौन गलत है, तो हिज यहाँ पर गलत है। क्यों, क्योंकि यहाँ पर वन के साथ अपने की अंग्रेजी क्या होना चाहिए, वंस, तो हिज गलत है, यानी कि दूसरा जी भी। The antonym of stale, stale का विलोम क्या होगा, स्टेल मीन्स क्या होता है, बासा, बासा बासिया, तो ताजा क्या होगा, फ्रेश, क्या होगा, फ्रेश, चौथा इसका सही है। ठीक है, तो यानी कि पांचों अगर आप करते हैं तो यहाँ पर आपके दस नंबर क्लियर हो जाएंगे, दस नंबर। ठीक है, तो अभी हम आगे बढ़ रहे हैं। ठीक है, तो दस नंबर आपका यहाँ पर बिल्कुल क्लियर हो जाएगा। तो यहाँ पर इस बच्चे ने लिखा है, ठीक है, तो यहाँ पर दस नंबर क्लियर हो जाएगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। आगे दिया गया है question number five, change any one of the following to indirect speech. तो इनडायरेक्ट कैसे बनाएंगे, you said to him, तो हम थोड़ी पेज इसे यहाँ पर देख लें।
वैसे दो में से एक करना पड़ता है, यहाँ पर दोनों कर दिए हैं, कोई बात नहीं है। तो दिया है you said to him are you a fool, तो सेट की जगह हो जाएगा आठ, बिल्कुल सही है। कॉमा की जगह इफ हो जाएगा, यू बदलेगा हिम के अनुसार तो ही हो जाएगा। और जार एम बाजबर में बिल्कुल सही है, यहाँ पर दो नंबर बिल्कुल क्लियर हो जाएंगे। दो में से एक करना था, यहाँ पर दोनों ही सही हैं, ठीक है, लेकिन नंबर मैं एक में ही दे रहा हूँ क्योंकि नंबर जोड़ना भी है। Sheila must work hard to success, इसका कंपाउंड बनाना है। अगर कंपाउंड नहीं हो तो नीचे कम्प्लेक्स भी दिया गया है। तो we eat to live live, हम जीने के लिए खाते हैं, तो इसने कम्प्लेक्स बनाया है कि we eat so that we may live, बिल्कुल सही है बेटा, बहुत बढ़िया शानदार है। दो नंबर यहाँ पर आपको बिल्कुल हो जाएंगे। आगे बढ़ेंगे, पांचवें का सी दिया गया है, यहाँ पर भी दो आए थे लेकिन यहाँ पर आपको केवल एक करना है। स्विच ऑफ द फैन, इसका passive the fan should be switched off, बिल्कुल यहाँ पर दो नंबर क्लियर हो जाएगा। Every rose has a thorn, इसका निगेटिव बनाना है, no rose has a thorn, बिल्कुल यहाँ पर दो नंबर बिल्कुल सही है। फाइव शीप्स आर ग्रेजिंग, तो यहाँ पर आपको एरर फाइंड करना था, तो शीप्स में बहुवचन बना है तो नहीं बनना चाहिए, तो यहाँ पर दो नंबर आपका क्लियर हो जाएगा, ठीक है। His स्पेक्ट दोनों बना दिए हैं, दोनों ही सही है, बट नंबर एक में ही दूंगा मैं। यहाँ पर दिया गया होमोफोन्स, ठीक है, फाइव का ई, बॉर्न और बॉर्न, चेक और चेक, तो यहाँ पर चेक को मैं करूंगा please check my copy, I have a bank cheque, तो बिल्कुल यहाँ पर दो नंबर आपको मैं दो दे रहा हूँ। आगे बढ़ेंगे स्टोरी की ओर। स्टोरी क्या है? स्टोरी है, देखो पांच नंबर में स्टोरी आती है। दिया गया है कि हमें पालतू और मूक पशुओं की तरह किसी के पीछे नहीं चाल चलना चाहिए। तो we should not go after anyone like pet and, ठीक है, लेक्टर्न एनिमल, ठीक है। तो मूक के लिए हम लिख सकते हैं, डम भी लिख सकते हैं, वैसे ये भी सही है, तो ये सही है। अगला है जीवन के संघर्षों एवं आने वाले खतरों का निर्भीकता एवं साहस के साथ सामना करना चाहिए। सब्जेक्ट यहाँ पर निकालना पड़ेगा तो बी हो जाएगा। बी यानी कि हमें, शुड मीन्स चाहिए, फेस यानी कि सामना करना, किसका सामना करना है? Face the struggle of life, जीवन के संघर्ष, एंड अपकमिंग डेंजर्स, आने वाले खतरों का, विथ फियरलेसनेस, निर्भीकता से, एंड विथ करेज, और साहस से, बिल्कुल सही है। भविष्य चाहे कितना भी उज्जवल एवं लुभावना क्यों ना हो, तो what may be bright and pleasant future, ठीक है, हमें हमें उस पर भरोसा नहीं करना चाहिए। We should not trust at that. ठीक है, बिल्कुल सही है। हमें बीती हुई बातों को बार बार सोचना नहीं चाहिए। We should not think past things again and again. बिल्कुल, वी शुड ओनली आगे दिया गया है, बस हमें कर्तव्यों के प्रति सचेत रहना चाहिए। तो we should only be aware, be aware नहीं रहे, केवल अवेयर ही है फॉर our duties. तो यहाँ पर बिल्कुल का नाम करके मैं यहाँ पर एक नंबर तो काट ही लूँगा, चार नंबर यहाँ पर क्लियर हो जाते हैं। ठीक है, तो ग्रामर का जो सेक्शन था वो समाप्त हुआ। अब यहाँ पर दिया गया है unsolved में सेक्शन डी। सेक्शन डी किताब का है, सेक्शन डी में हल नहीं करवा रहा हूँ। सेक्शन डी के लिए मैं कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको मैं बता दूंगा। ठीक है, मतलब इसी से गैस करके कौन कौन अधिकांश, देखो यहाँ पर दिया गया है तो what did Hamel say about the language and its importance. तो ये बिल्कुल है, लिखा टाइम लग जाएगा वैसे, और बताना कमेंट करके कि नहीं सर सेक्शन डी भी हल करवा रहे, तो बिल्कुल यहाँ पर सेक्शन डी देखो है, ऐसा नहीं है कि सेक्शन डी ना हो, तो आप बताएं थोड़ा। ठीक है, तो चलिएगा बताएं, अपनी राय दें किस तरीका से आप भी कर सकते हैं पेपर को। तो इसमें मिला है चार दो छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह, इसके बाद तेरह चौदह पंद्रह सोलह, सोलह और नौ पच्चीस और दस पैंतीस और दस पैंतालीस, पैंतालीस और पंद्रह यानी कि पचपन। ठीक है, तो पचपन नंबर का जो ग्रामर है पचपन बटे साठ, तो पचपन नंबर यहाँ पर आए हैं, बिल्कुल एक्यूरेट है। ठीक है, तो अगर आप भी इसी तरीका से हमसे जुड़ना चाहें, धीरे धीरे देखो करत करत अभ्यास के जड़ मत होए सुजान, रस्सी आवत जात से सिर पर परत निशान। ठीक है, सत्य बात है, बिल्कुल प्रैक्टिस करिएगा, बिल्कुल आप लोग भी क्लियर कर लेंगे। चलिएगा, फिर मिलते हैं, धन्यवाद।